श्रीकोपाल लाल प्यारे की जै श्रीकिर राज धरन की जै मन्जस्त पिराजमान परमादर्निय परमश्रद्धे प्रातहस्मर्निय परमपुज्यश्री पित्रुचरन एवं समुपस्तित परमादर्निय जिश्ट भात्रुचरन आपना युगल चर्णार विंदमा सदेन्य कोटी डंवत प्रणाम अवाद में आओ चलो रहाँ चेंज मत करो फिर बार-बार कि बार्णिय को ग्रादादर्निय को अन्तियाँ करों तो झाल करों करों खबर चे नो कथा चालो थे कि कि बागी जाना एवम उपसिताबधा वल्लभी वेश्णब्रिंद। आओ भगवद चर्णार विंदमा रतिवधार नारी प्रहुमा द्रड़ता विश्वास सुधर करवावाडी एव्याद्धि विश्रिमद भागवती गंगामा सुनान पान आच्मन करिए गत दिव से आपने तृतियस कंद अंतर गत सर्गली लाना दर्शन करिया अने तृतियस कंद अंतमा कपिल गीतानू श्रवन करियो इदे मास्व विशेष श्रिवल भाधी शकी जय कपिल गेता अंतर गत सविशेष निर्गुण भक्ती एनू स्वयव पेना लक्षन निचर्चा करि तृतियस कंद अंतर गत सर्ग श्रुष्टिनू सर्जन कई प्रकार्थी थेऊ केवीर्थे थेऊ अने चतूरत सकंद अविसर्ग धना आचारियों बतावियों कि अविसर्ग लेला इटले विविद प्रकार्णी जे भगवाननी स्रुष्टि छे ए शे आचार जी आग्या करे छे के विसर्ग इटले विविद प्रकार्णी स्रुष्टि नहीं परंतु विशिष्ट प्रकार्णी सुष्टी अन ए चतुर्तसकन अंतरगत विसर्ग लीला जेना चार प्रक्रणों बतावया धर्म अर्थ काम मोक्ष सौथी प्रथम धर्म धर्म प्रक्रण अने ए धर्म प्रक्रणना धर्म प्रक्रणनों सात अध्यायों मा निरूपन कर्यू धर्म प्रक्रणना सात अध्याय सहितू राखवा मा आवया छे रहस्य बतावता आचार्यों समझावे छे के धर्मनी प्राप्ति धर्म सिद्ध कई रीते थाए तो इना माटे साथ प्रकार्णी शुद्धी जोई है देश काल मंत्र देह विचार इंद्री अने द्रव्य आ साथ नी शुद्धी थाए तो धर्म प्रत सिद्ध थाई चाई बीजु प्रकरण अर्थ अर्थ प्रकरण जिना पंच अध्याई बतावया कारण पांच साथन बतावया के जेना द्वारा अर्थ सिद्ध थाई चे पहलु साथन माता पिताना अशिरवाद होई तो अर्थ सिद्ध थाई बीजु भागवद क्रपा त्रीजु गुरु क्रपा चोथु उद्ध्यम न पांच मुँ प्रारब्ध अपांच साथनों थी अर्थ सिद्ध थाई चे यल्या पंच अध्याई मा अर्थ प्रकरण निरूपन करेऊ त्रीजु बताव्यु ग्यान प्रकरण काम प्रकरण काम प्रकरण न अग्यार अध्याई बताव्या जे बताव्य चे के अग्यार इंद्रियों मा कामनाओं रहे ली चे पांच ग्यानेंद्रिय पांच कर्मेंद्रिय नेक मन पने आएकादा शिंद्री है जारे भगवान मा लागी जाए तो अलोकी कामेनों सिद्ध आई छे चोथू मोक्ष प्रक्रण पने ए मोक्ष प्रक्रणना आठ अध्यायों बताब्या शे अचार जी आग्या करे छे के अश्टधा प्रकृती छे भूमी राप अनलोव वायुहु खंबनों बुद्धी रईवच अहंकार इती तो प्रिथ्वी जल अग्नी वायु आकाश मन बुद्धी अहंकार आ अश्टधा प्रकृती ने जे काबुमा राखे इने मोक्ष नी प्राप्ती ठाए छे प्रकृती जे ना आधिन छे भगवान अने जे प्रकृती ना आधिन छे जीव। हवे अश्टधा प्रकृती ने काबुमा राखे इने जीव पोताना साधन थी इकरी न शके जारे भगवद कृपा थाए अनुक्रह ए जीव पर थाए तो पछी प्रकृती ना तत्वेन बाधान थी करता अने जे ना प्रमाणो आपड़ा वार्ता साहित्यमा घणा जोवा मड़े जे जे न काशिना सेठ तमेलो पुर्शोतम दास जी रोज जलनी गागर भरता सेवा करता ठाकृजी नी अगाद संपत्ती कोई सीमा नी पर पुताना हाथ ठाकृजी नी सेवा कर एवी भावना द्रडता निश्ठा ने रोज अप्रस्मा स्नान करी ने दूर थी जल लेवा जता गागर मा भरी ने लावता एक दिवस इनना पुत्र जोईू गुपाल दास जी अरे पिता जी बोयो ब्रिद्ध थाई गया छे श्रमित थाई रहा से आवी ने बिंती करी लाव पिता जी हूँ आ सेवा करू वारता प्रसंगोना एक एका भगवदिवना वचन रहस्यात्म तो गुढ़ात्म कचे कारण के आ सेवा करी रहा छे अने ए जे सेवा करता जो एमने आपी दे तो ए सेवा खंडित थाई जाए जे पन आपने सेवा कारे करता हूँ ये पूर्ण करी ने उभा थो अड़धू हूँ करो न अड़धू तो करी लेवू नहोँ हूँ न बीजादी उसे वारता जी मा आवे छे के जारे अप्रस्करी ने आवे आ इमना पुत्र तो शूचयो जाने आम सोड सततर वर्ष्ण चोकरों आम दोडी दोडी ने गागर भरी ने लई जे जाए ओछ एवा दर्शन था आने इमना चरण मा पड़ी गया अरे पिता जी आपना सुरूपने ओड़खी न शक्यो पुर्शोतम दाज जी कहे बेटा जने शी वल्लबनो द्रडाश्रे थाई जाए न येने प्राकृत तत्व बाधा नथी करता येने प्रकृती सताउती नथी घणा एवा बदा प्रसंगो जने कृषंदास जी ने जुओ द्रण दिवस्तुधी शिला पकड़ी ने उभा छे कोई प्रकृती नु तत्व बहा प्रभुजी जारे गुफामा थी बहार पधार्या सत्संग करीने अरे कृषंदास तो को ठंडी नहीं लगी तो को भूख नहीं लगी तो को प्यास नहीं लगी तो के नहीं कृपानाथ आशू छे अब भगवद कृपा जे वल्लभनी निष्ठा छे द्रणता भाव छे इन फल सरूप ये भगत ना आधिन प्रकृती बनी जाई छे जेम चाचा जे जलू पर चाले जता अश्टाक्षर मंत्रना फल सरूपे घणा बधायवा प्रसंगों छे तो धीरे धीरे भगवद लीला कथा अश्रवन किर्टन स्मरणना माध्यम थी एवी अवस्था इजीवने प्राप्त धरी शके छे एटले आ मोक्ष प्रक्रणमा जे अश्टधा प्रक्रती छे अनि जे प्रक्रती उपर काबू पाई ले इने मोक्षनी प्राप्ती थाई छे एले एकत्री सद्ध्यायों माँ धर्म अर्थ काम मोक्षनों निरूपन करें आज चार पुर्शार्थ हो छे चार पुर्शार्थ सिद्ध कईरी ते थाई तो बे पुर्शार्थ नी प्राप्ती कर्म द्वारा थाई छे अने बे पुर्शार्थ नी प्राप्ती भाग्य द्वारा थाई छे धर्म अने मोक्ष ए कर्म थी प्राप्त थाई छे अर्थ अने काम ए भाग्य थी मड़े छे समझ जो बात में मुख्या चार पुर्शार्थ छे आपणने धर्म पन जोईए छे आपणने अर्थ पन जोईए छे कामनाओ पन छे मोक्ष पन जोईए छे प्राचार पुर्शार्थ बे एमा थी भाग्य थी सिद्ध थाई बे कर्म थी सिद्ध थाई धर्म अने मोक्ष कर्म थी मड़े अर्थ अने काम भाग्य थी मड़े ये वो नियम छे पर आपने शुकरिए उल्टू करी नाईको धर्म अने मोक्ष भाग्य उपर छोड़ी दिदे भाग्य महाशे तो करी शुक भाग्य महाशे क्रिपा थशे तो सेवा करी शुक भाग्य महाशे तो यात्रा करी शुक भाग्य महाशे तो आम करी शुक अरे भईया समझवानी वात एछे के धर्म ने मोक्ष भाग्य थी नहीं कर्मती मड़े करपा हशे, करपा हशे व नदी करपाँ छेज साधारण जीव कहे छे के भगवान करपा धाय, करपा धाय अन्न उत्पम प्रकारना भक्तों जीं कुंता जी नीजे स्तुम्हाे आपरवड़ दरशन करया एक कहे जे के प्रभु आपना उपकार आपना आपनी कृपा हूं क्या सुधी गणाऊ केटली केटली आपनी अमारा उपर कृपा छे अने साधारन भक्त कहे छे कृपा धाये कृपा धाये कृपा धाये द्रश्टी मा फरक छे प्रहो किटली किटली जग्या आपे अमारी रakषा करी एक तो प्रतिघ जीवनी गर्भ हमाँ रख्षा करवाड़ा कोण? माता क्यों जुए छे, क्यों खाए पी ये शे, साम्ब्रे छे ए गर्भ माँ कोण रख्षा करे छे बाड़क नी? भग्वादी तो करते हैं आने मानों जन्म साथ ये, आध्यात्मिक भाव साथ ये, आपणने जन्म मड़ेлет नेतों लोको तो केवा भोगविलास मां जीवन भोगी रहा च्रॉड प्रवाहा मां वही रहा च्रॉड क्या हमारी अंदर आध्यात्मिक भाव ना पी इकर्पाः अरे शे महा प्रभुजी जेवा गुरु आपण ने मड़ी गया केटली कृपा चेवा अने शे महा प्रभुजी आटलो सुन्दर पुष्टी संप्रदाए ये आपण ने आप यूँ विशेश कृपा अने सविशेश हजी जुओ शे महा प्रभुजी ने कही मैं तो कुँ अपनो सरवस्व दे रहे हूं अब तु वाकु अपनो सरवस्व जानी के सेवा करियो आपने ठाकूर्जी पदरावी आप्या आपना घर माझे बिराजमान वैश्णव या ठाकूर जी बिराजे से जारे पुष्ट थाए क्या रे ठाकूर बने च़या जारसुदी ए सेव्य नो थाए ए पुष्ट नो थाए त्यारसुदी ए ठाकुर नो केवाए तमें बजार माती फोटो लेआवयाने मुर्थी लियाए वा लड़ू गुपाल नीने तमें एनी पूजा करवा लागोने जहारी जी बरो तमने एम लागे छे के हूं करू प्राण प्रतिष्ठा करवामा आवे छे इम पुष्टि प्रम्परामा संप्रदायमा पुर्षोतम प्रतिष्ठा प्रकार शिगसाईंजी द्वारा जे पुष्टावानो आखो प्रकार बतावे छे अने जे आचारे वन्षज द्वारा जारे ए मुर्ती जे तमें लई ने अच्छी ये ठाकूर जी अवे आ अमारा घरना कौन तो ठाकूर जूनों शब्द आपलो ठाकूर आम गामना ठाकूर जे मुख्या होए ना बहु सत्ता संपत्य बहु एनु मान होए इना आधीन बनीने इना माटे बधाने रिस्पेक्ट होए कई पन काम करूए तो पेला इनी आग्या ले तो किभी आ अमारा घामना ठाकूर जे क्या मुख्य गया होँ बोले क्या अगामना पटेल जे क्या आम छे तिम छे एवी ते अमारा ठाकूर अमारा घरमा विराजतो क्रिश्ण ये मुख्य चे हमें बढ़ाए ना दास थाई गया तो ये भाव प्रतिष्टा थाए त्यारे ये क्रिश्ण चे जे मामा आ वस्तु समझा माटे बहु चोपडाओ के बहु ग्रंतों माचवानी जरोड न थी आ सीधी वस् चे जिम कोई एक पुरुष होए एक महीला अने एक पुरुष समझो एक घरमा साथे रहे चे इनों मतलब ए नथी के पती-पत्नी चे पती-पत्नी क्या रहे कहवाए जारब एक काईदा कि ये एक शास्त्र ना प्रमाणे इने पानी ग्रहन कर्यू होए हस्त मिलाथ थयो हो ह फेरा फर्या होए अन्य आध्यात्मने छोड़ो लौकिक द्रश्टिरी पंड जोवाज जहिए तो ज्यासुदी रजिस्ट्र माँ जहिने साइन सिक्का न करे त्यासुदी लीगल ये हस्बेंड वाइफ न केवाए बरोबर छे या ए विर्तेजिशी महाप्रभुजी समझा आवे छे के बजार्ति कोई कि मूर्ती लेए आव्या तो ए ना कृष्ण छे ना ठाकुर छे ना तमे ना भक्त छो तो आ प्राण भाव प्रतिष्ठा जा रहे थाए त्यारे ठाकुर तो शे महाप्रभुजी नी केटली कृपा आपनने ठाकुर जी पधराविया प्या तो कृपा तो छे आपने आ धर्मने मोक्ष्णे युने भाग्ये ऊपर छोड़ी थे तो कृपा थशे थशे कृपा कर पा कृपा कर पा कर पा कर पा कर पा करordon कर तोसा हि तो आगे तो बड़ पुला के अमना गरमा अनुकुलतार नथे सेवानी अमना छोक्राव नाना चेने आ मोटा चेने